Hi friends, चलिए देखते हैं एक कंफ्यूजन वाला टॉपिक है। आपके पास जितना भी बीटी बोर्ड है, bass treble बोर्ड है, जैसा कि मान लीजिए ये है bass treble बोर्ड, ये एल्गिन कंपनी का है, डेढ़ सौ वाट का। और ये देखिए यहाँ से प्रीसेट सब कुछ निकला हुआ है और ये भी एल्गिन कंपनी का है, केल्ट्रॉन का सभी लगा हुआ है पार्ट्स। और दिखा दूँ, ये ओल्ड आहूजा का है, ठीक है। तो सब में मान लीजिए कि आपके पास ये बोर्ड है और जितने भी नए सब्सक्राइबर हैं, कुछ बहुत सारा तो नहीं लेकिन दस पंद्रह कमेंट आया हुआ था कि सर डायरेक्ट कैसे हम Aux in करें। तो किसी किसी बोर्ड में Aux in का सिस्टम दिया होता है, किसी में नहीं दिया होता है। तो जानेंगे कैसे हम ऑक्स का केबल निकालेंगे। तो सबसे पहले देखिए मैं बता दूं, दिखा दूं आपको। देखिए यहाँ ये रहा ट्रेबल और ये बेस और ये मास्टर, ये मेन वॉल्यूम है, ठीक है। थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये जो मास्टर है इसके बीच वाले पिन पर आप ध्यान से देखिए, यहाँ बीच वाले पिन पर एक येलो कलर का वायर आया हुआ है जो कि ऑक्स केबल के लिए है। तो उसका कनेक्शन हम नेक्स्ट डे बताएंगे। आज पहले बता दूं कि किसी भी bass treble बोर्ड में आप ऑक्स कैसे इन करेंगे। देखिए इस तरफ से देखने पर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा कि कहाँ से इन करना है माइक। ये सभी जो ट्रांजिस्टर आपको दिख रहे हैं, देखिए मैं इसमें दिखा दूं। सबसे पहले ये जितना भी ट्रांजिस्टर दिख रहा है, एक ट्रांजिस्टर पर तीन कंडेंसर है, एक दो और ये तीन। इस ट्रांजिस्टर पर तीन कंडेंसर है, आप देख सकते हैं। ये सब माइक का बोर्ड है। लेकिन सबसे पहले आपको प्रिंट उल्टा कर लेना है और देखना है कि बारह वोल्ट पॉजिटिव पर हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस लगा होता है हमेशा। कोई भी बारह वोल्ट एम्पलीफायर है और उसमें डायरेक्ट बारह वोल्ट इन नहीं होता है, हमेशा ध्यान रखना है। उसमें एक हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस लगा होगा, इसके बाद बारह वोल्ट पॉजिटिव इन होगा। देखिए यहाँ बारह volt hundred ohm, half watt भी नहीं है, ये क्वार्टर वाट है, ठीक है। एक बटा चार उसको बोल सकते हैं, क्वार्टर वाट आप समझते होंगे, लगा हुआ है। और इसके बाद सबसे पहले पहचानने की एक और थ्योरी है, सबसे बड़ा कंडेंसर जो लगा होता है किसी भी बोर्ड में, देखिए यहाँ पच्चीस वोल्ट एक हज़ार माइक्रोफैराड, ठीक है। इसमें भी देखिए यहाँ पर यहाँ पर लगा है पच्चीस वोल्ट एक हज़ार माइक्रोफैराड। तो इसके निगेटिव और पॉजिटिव से आप कनेक्शन पहचान सकते हैं। देखिए ये जो माइनस सिरा है कंडेंसर का, इस प्रिंट को हम माइनस मानेंगे, पूरी बॉडी में माइनस गई हुई है। और जो दूसरा सिरा है पॉजिटिव का, जिधर कुछ भी नहीं लिखा होता है, देखिए यहाँ इस साइड बिल्कुल प्लेन होता है। तो ये हुआ माइनस और ये हुआ पॉजिटिव। तो ये पॉजिटिव डायरेक्ट बारह वोल्ट ना करके यहाँ बारह वोल्ट आएगा और यहाँ से एक हंड्रेड ओम रेजिस्टेंस लगा करके यहाँ आएगा, इसके बाद कंडेंसर पर जाएगा, ठीक है। तकरीबन यहाँ बारह वोल्ट ना करके दस आठ नौ यही वोल्ट आते हैं। तो चलिए ये तो रहा पॉजिटिव और निगेटिव, पर आज मेन मुद्दा थोड़ा डस्ट पड़ा है, इसको हम साफ करते हैं। आज की टॉपिक देखिए, मैं थोड़ा ब्रश कर लूँ इसका, साफ हो चुका है, सभी रेजिस्टेंस बिल्कुल क्लियर दिख रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले पॉजिटिव निगेटिव तो आप समझ गए होंगे, और बेस और ट्रेबल के लिए तीन यहाँ देखिए और तीन ये सिक्स, छः टर्मिनल यहाँ पर है, पर बेस और ट्रेबल लगातार सीरियल नंबर से नहीं होते, ठीक है। और इसका मैं वीडियो पहले से दो तीन बना चुका हूँ, आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए ये तो सिक्स वायर जो एक साथ लगा है, आप Bass Treble उसे समझ लीजिए, समझना ही नहीं हो है ही। देखिए यहाँ भी छः वायर लगा हुआ है, ब्लैक रेड ब्लू ग्रीन और एक यहाँ पर है। और देखिए एक ये बैगनी टूट चुका है, इसका हम कनेक्शन करेंगे। तो ये तो हुआ Bass Treble. अब हमें देखना है कि ऑक्स कहाँ से इन होगा। तो जो Bass Treble के जो ट्रांजिस्टर होता है, ठीक इससे पहले एक ट्रांजिस्टर मिलेगा, उसी ट्रांजिस्टर पर हम Aux in करेंगे। देखिए यहाँ ये सिक्स वायर जो यहाँ से निकले हैं बेस और ट्रेबल के लिए, इससे पहले ठीक एक ट्रांजिस्टर होगा यहाँ पर। आप देखिए इस वायर को लगता है हटाना पड़ेगा, लेकिन मैं दिखा दूँ, शायद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर ये वाला है यहाँ पर है, और ये बेस और ट्रेबल के लिए ट्रांजिस्टर है। और ठीक इससे पहले एक ट्रांजिस्टर यहाँ है जो ऑक्स के लिए होता है। इसके बेस पर एक कैपेसिटर लगा करके और यहाँ रेजिस्टेंस लगा करके हम ऑक्स देते हैं या कंपनी देती है। देखिए यहाँ से ऑक्स यहाँ दस किलो ओम्स है तीन, और हंड्रेड किलो ओम्स है एक पीस जो माइक के लिए है, और ये तीनों ऑक्स के लिए है। और यहाँ से आकर के सिग्नल कंडेंसर से होकर के इसके बेस पर आता है। तो ये हमें Aux in होता है, और डायरेक्ट वॉल्यूम भी यहीं से इन होता है, और सभी माइक का जो सिग्नल आता है यहीं से इन होता है। इस बोर्ड में भी आप देख लीजिए। सबसे पहले देखिए ये Bass Treble के लिए है छः टर्मिनल, इसके बाद ये निगेटिव हुआ। यहाँ से देखिए Aux in होता है, यहाँ से पी एफ लगा करके इन होगा। जो यहाँ एक ट्रांजिस्टर है, इस ट्रांजिस्टर के बेस पर आएगा और ये ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर करके या दूसरे ट्रांजिस्टर को दे देगा सिग्नल, और ये एम्पलीफायर करके एम्पलीफाई करेगा सिग्नल को, और सिग्नल एम्पलीफाई होने के बाद बेस और ट्रेबल बनेगा। तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा, बेस और ट्रेबल के लिए जो एक ट्रांजिस्टर स्पेशल दिया होता है, और जस्ट इससे पहले जो ट्रांजिस्टर होगा उसी पर हम Aux in करेंगे। आपको एक और बोर्ड दिखा दूं, देखिए एक ये तीसरा बोर्ड है, दो बोर्ड हमने आपको दिखाया। इसमें देखिए, इसमें भी वही रूल होगा।
देखिए यहाँ सिक्स वायर बेस और ट्रेबल के लिए निकलते हैं, यहाँ छः टर्मिनल है, इधर से देखिए तीन और तीन छः, छः टर्मिनल ये बेस और ट्रेबल के लिए होता है, ठीक है। और जिधर प्रीसेट लगा होता है वहाँ से तो सिग्नल आउट होगा आपका ड्राइवर ट्रांजिस्टर के लिए, और जिधर यहाँ देखिए ये बेस और ट्रेबल है, बेस और ट्रेबल के लिए एक ट्रांजिस्टर एम्पलीफाई करेगा तब जाकर बेस और ट्रेबल बनेगा। जस्ट इसके पहले एक ट्रांजिस्टर ऑक्स को एम्पलीफाई करेगा, फिर दूसरे ट्रांजिस्टर को देगा, ये एम्पलीफाई करेगा, तब बेस और ट्रेबल बनेगा। तो आपका ऑक्स इस ट्रांजिस्टर के बेस पर मिलेगा। यहाँ से देखिए एक पी एफ लगा करके यहाँ से मिलेगा और ये एक माइनस हुआ। तो सबसे पहले पहचानने का सिर्फ नॉर्मल तरीका है कि ऑक्स को एम्पलीफाई करेगा फर्स्ट वाला ट्रांजिस्टर और एम्पलीफाई करके सिग्नल देगा सेकंड ट्रांजिस्टर को, और सेकंड ट्रांजिस्टर एम्पलीफाई करके देगा बेस और ट्रेबल बनाएगा, और इसके बाद एक ट्रांजिस्टर Bass Treble को एम्पलीफाई करके यहाँ डायरेक्ट ड्राइवर ट्रांजिस्टर के लिए दे देगा। तो यही सिंपल इसका थ्योरी होता है। आप इस टाइप के बोर्ड, जिस बोर्ड में बेस और ट्रेबल के लिए सिक्स वायर निकले होते हैं, हंड्रेड परसेंट यही रूल होता है, क्योंकि बेस और ट्रेबल इस ट्रांजिस्टर के एम्पलीफाई किए हुए सिग्नल को Bass Treble बनाता है, और जस्ट इससे पहले एक ट्रांजिस्टर मिलेगा जिस पर हमें Aux in करना होता है, और ट्रांजिस्टर के बेस पर हमेशा ऑक्स सिग्नल इन होता है। अब एक और देख लीजिए, देखिए एक और बोर्ड मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। हालांकि सब डस्ट पड़े हुए हैं, सब फेंका हुआ इसी टाइप से, इसका यूज नहीं है। तो देखिए मैं दिखा दूँ, सबसे पहले इसमें भी सिक्स वायर निकला है बेस और ट्रेबल के लिए। तो आपको ध्यान देना है कि जितने भी सिक्स वायर निकले हुए Bass Treble का बोर्ड है, यानी बेस और ट्रेबल के लिए अलग से जो वायर निकला होता है सिक्स वायर, उसका एक ही थ्योरी होता है, ये आप देख लीजिए। यहाँ देखिए एक ट्रांजिस्टर यहाँ पर है, मैं दिखा दूँ, ये ट्रांजिस्टर सिग्नल को एम्पलीफाई करेगा तभी Bass Treble बनेगा, और इस ट्रांजिस्टर को सिग्नल मिलेगा यहाँ से, ये एक दूसरा ट्रांजिस्टर है, फर्स्ट वाला ट्रांजिस्टर, यहाँ से जब सिग्नल आप इन करेंगे तो पी एफ द्वारा इसके बेस पर आएगा, तब ये एम्पलीफाई करेगा सिग्नल और आगे देगा, फिर ये ट्रांजिस्टर एम्पलीफाई करेगा तब बेस और ट्रेबल बनेगा यहाँ पर, फिर Bass Treble एक दूसरे तीसरे ट्रांजिस्टर को देगा तो तीसरा ट्रांजिस्टर सिग्नल को एम्पलीफाई करेगा, फिर ये आगे एक और ट्रांजिस्टर को देगा, तब जाकर हमारे ड्राइवर ट्रांजिस्टर को सिग्नल मिलता है। आप देखिए यहाँ सबसे पहले यहाँ से Aux in होगा, देख सकते हैं एक पी एफ लगा हुआ है। Aux in होता है फर्स्ट ट्रांजिस्टर, सेकंड ट्रांजिस्टर को एम्पलीफाई करके देगा, फिर सेकंड एम्पलीफाई करके बेस और ट्रेबल बनाएगा, फिर इस Bass Treble को एम्पलीफाई करेगा थर्ड ट्रांजिस्टर, और आगे ड्राइवर ट्रांजिस्टर को जो सिग्नल देता है वो लास्ट वाला होता है, इसको आप फर्स्ट भी मान सकते हैं, उस ट्रांजिस्टर को सिग्नल देता है। तो कुल चार ट्रांजिस्टर मिला करके बेस और ट्रेबल बनता है। आप देख लीजिए इसमें भी चार ट्रांजिस्टर मिल करके बना हुआ है, इसमें भी एक दो तीन और चार, यहाँ चार ट्रांजिस्टर करके बना हुआ है।
इसमें भी चार ट्रांजिस्टर, एक दो तीन और ये चार, चार ट्रांजिस्टर मिल करके बेस और ट्रेबल का सिग्नल बना हुआ है। और ये जो बोर्ड है इसमें भी चार ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। देखिए यहाँ होगा प्रीसेट एक दो तीन और चार, यहाँ से Aux in होगा। चार ट्रांजिस्टर लगा करके जिसमें सिक्स वायर होगा बेस और ट्रेबल के लिए, उसमें चार ट्रांजिस्टर मिल करके बेस ट्रेबल और ड्राइवर ट्रांजिस्टर के लिए सिग्नल बनाते हैं। तो यही रहा आज का वीडियो। इसमें भूलने वाली कोई बात नहीं है कि ऑक्स कहाँ से इन होगा, आप खुद देख करके समझ सकते हैं। मैं आशा करता हूँ इस वीडियो से कुछ आपको सीखने को मिला होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे इसके कनेक्शन के साथ।